एक बापत से आफ सभी का बहुत बहुत शुवागत करते हैं जहां दूस्तों आज चुनाब होते हैं तो कौन जीता है यूपी के लिए चुनाबी अनुवान और चुनाबी बिशलेशन सामने आचुका है चार बड़े दिग्यत चुनाबी मैदान में होगे तो इन मेंसे ही की सवार प्रेंका गांदी चुनाबी मैदान में हो सकती हैं अगर कौन जाती है लेकिन क्या कहता यूपी के लिए जो सर्वे आया है उसमें यहां पर अगर बात करें तो यह भी वोटर ने जो सर्वे दिया तो उसमें देखें तो हाली में जो सर्वे उसके अनुशार योग संतुष्ट कहने वाले 49% लोग हैं जो योगी अधितनाथ से यूपी के अंदर बहुत संतुष्ट लोग है जब कि संतुष्ट 26% लेकि नाकुष 35% है यानि 35% लोग है जो यूगी अधितनाथ से नाकुष है तो यूपी में स्वार्च नाथ बेहरी टक करपूर होने वाला है कौन जीतेगा इस पर सर्वी यहां पर आया है 30% में सबसे ज freedoms कि ने समा थे कि माया वदीजी ची चार बार यहां पर मुक्मंतिर बारा तक वो मुकमंतिर नहीं यह लेकिन 5 साल का कार का एक भी बार उन्होंनें पूरा नहीं किया है इसके अलावा यहाँ पर मुलाइम जिंग 2003-2007 में वो भी मुखमंत्री है पास साल का कार उन्हों के द्वारा भी पूरा नहीं किया गया है लेकिन अकले शियादब बड़े चेहरे बन रहे हैं बड़े चेहरे योबा चेहरे यहाँ पर उभर का सामने आ है कही ने कही इन पर अब यहाँ पर SP पार्टी काफी मदबूत यहाँ पर नजर आ रही 2012-2070 तक पास साल का कारेकाल उन्होंने पूरा किया है और इस वार क्या अकड़े बन सकते हैं उनकी लिए अगर बात के 2017 से अब तक यहाँ पर योगी आदतनात मुखमंत्री है और 2022 में होने वाले इस साथ सीटों पर सिम्टी इस तरह से यहाँ पर भार्टी जनता पाईटी ने एक तरपा यहाँ पर सत्ता में बाफसी की लेकिन अब क्या आपड़े बन सकते हैं क्योंकि अजरुद्दीन ओभी सी चुनाभी मैदान में होंगे और यहाँ पर SP को सपोर्ट करते हैं लेकिन अजरुद्दीन और कॉंग्रेस यह तीन बड़े चेहरे होंगे जो कि मुस्लिम बोटर को अपनी तरप आकुशित करने में लगे हुए हैं यादा बोटर किसके साथ? SP के साथ 75% यादा बोटर जाते हैं तो कई ने कई SP मजबूत ही यहाँ पर नज़र आईगी SP 4 तो कॉंग्रेस यहाँ पर 5 तो BGP 14% बोटर जा सकता है इसके अलावा हाली में जो सर्वे हैं OVC बोटर किसके साथ जा सकते हैं SP के साथ 23 तो BSP के साथ 24% बोटर जा सकता है कॉंग्रेस के साथ 10% बोटर जा सकता है अब बात करती यूपी में सबसे बड़ा मुद्दा कौन सा बन सकता रिग्री अग्री कल्चर हो यहां पर स्कूल एजुकिशन की बात करें या कॉपरेशन की बात करें या पर यहां पर फूर्ड ट्रांस्पूर्ट की बात करें या यहां पर अनमुद्दे सबसे जादा सबस किया गया था इंडियन लेवल पर राश्टे लेवल पर उस पर भी सर्वे में यहां पर विरुजगारी सबसे बड़ा मुद्दा बना हुआ है इसके अलावा यहां पर अदर मुद्दे 17% है तो यहां पर बाटा जो पानी की शमस्या है वो 10% लोग है ट्रांस्पोर्ट को यह पर 7% मानते हैं तो इसके अलावा सबसे बड़ा मुद्दा यहां पर विरुजगारी ही माना जारा इसके अलावा अगर बात लेकिन मुखमंत्री की पहली पसंद कौन है क्योंकि कॉंग्रिस ने भी जारकंड की बात करें तो सरकार बना ली माराश्ट में सरकार बना ली इस है कि वो यहां पर मुखमंत्री बन सकते हैं इसके अलावा सियम पत की अगर पसंद करें तो अखले श्यादा आपको 28% लोग मानते हैं कि वो यूपी के अंदर एक वाफर से सियम बन सकते हैं इसके अलावा 10% मायावती जी के लिए और यहां पर योगी आदितनाद के लिए सर्वे में निकल कर आ रहा है अलागि सीटे अब तक क्लिए नहीं हो पारें कि किसको कितनी सीटे जा सकती है क्योंकि इस वार कुछ आकड़े बेहती चौकाने वाले बनेगी लेकिन सबसे बड़ी पार्टी बीजीपी बनेगी यहां पर आकड़े निकल कर आ रहे हैं लेकिन समाजबादी पार्टी दूसरी बड़ी पार्टी बनेगी अगर समाजबादी पार्टी को कॉंग्रिस और यहां पर बहुजन समाजबादी पार्टी का समर्तर मिलता है तो फिर यहां पर यह जो गड़बंदन होगा वो कहीं बीजीपी से बढ़ जायागा यानि सरकार में बापसी हो सकती है तो ये कई बड़े एक्सपर लोगों के आंक्रे यहां पर निकल का रहा है जिसमें सापतो फका जारा है कि बीजीपे एक बापसी करेगी अगर गड़ बंदन नहीं होता है तो फिर बीजीपे एक तरपा यहां पर यूपी विदहन सवाचुनाप 2022 जीतेगी अगर गड़ बंदन हो जाता है तो फिर कहीं न कहीं बीजीपे को नुक्षान भी हो सकता है या पर समधवादी पार्टी यहां पर अकले शियादाफ के लिए जो आंक्रे बन रहे हैं कि वो अगर गड़ बंदन में आते हैं तो वो सरकार में बापसी कर सकते हैं इसके कारी पाना चाहते हैं तो प्लिश चैनल को सब्सक्राइब भी कर लिजे ताकि आने वाली जाने का रिगा नरिशन आपको डाइम डाम मिलता रहे